आपका मेरा YouTube चैनल गाइड में आशा करता हूं कि आप सक ठीक होंगे दोस्तों आज बात करने वाला हूं हुगुल लोन एप किस तरीका का अप है यहाँ पर लोन मिलता है कि नहीं मिलता है यह अप सई है कि नहीं सई है क्या हमें यहाँ से लोन लेना चाहिए यह नहीं लेना और इनके जो key partner है वो credit financial services limited है इनका ये भी दावा है कि यहां से आपको 50,000 तक का लोन दिलवा सकते हैं आपको time in 91 days से 18 days देते हैं annualized interest rate इनका 18 से 22% तक चार्ज होता है और eligibility में ये बताते हैं का 22 साल सुपर उमर होने चाहिए and resident होना चाहिए stable income होने चाहिए और loan लेने के लिए आपको इस app को download करना पड़ेगा आपको अपना number register करना पड़ेगा basic details बनने पड़ेगी KYC करानी पड़ेगी उसके बाद आपका जो loan आपके account में आ जाएगा और फिर आप कुछ rate of interest के साथ उसको repay कर सकते हैं ऐसा इनका दा दिखाया और लोनों ने loan के लिए apply कर दिया जब loan के लिए इन लोग ने apply किया तो जो loan amount इन लोगों को दिखाया गया 5000, 6000, 3000 उसका आदा पैसा इनके account में आया या फिर जिन लोगों ने loan के लिए नहीं apply किया और वो exit कर गया है तो जबरदस्ति उनके account में पैसा डाल दिया गया नहीं उनको बताया गया कि क्या loan approve हुआ है क्या interest rate है क्या duration है loan की क्या service charge आपने charge किया है तो यह सब चीज ना बताकर जबरदस्ति उनके account में loan डाल दिया गया और अगर बताया जा रहा है कि आपको loan approve हुए 3000 का तो 1650 उपएड डाल दिये गए अगर 1750 उपएड डाले हैं अगर अनीशुSWD डाले गया है तो यह आपसे 3500 मांग रहा है अगर 2600 उटाला गया तो 5000 माग रहा है और अगर at330 ऐ तो यह आपसे 6000 माग रहा है तो इस साथ दिन में ही आप से पैसे मागने लगते हैं, ये साथ दिन से पहले-पहले ही आपको अलालग calls करेंगे, messages करेंगे, अलालग अलालग numbers से, आपको परिशान करेंगे, और ये कहेंगे कि आपका data हमारे पास है, contact list आपकी हमारे पास है, आपको बदाम करते हैं, आपको टॉचर करते हैं, आपको परिशान करते हैं, आपको हैरेस करते हैं, आपके साथ गाली गलोज करते हैं, वो हर एक चीज करते हैं, जिसके बज़े से आप loan को repay करते हैं, और अगर आपने loan को repay कर दिया, तो आपका loan close भी नहीं होगा, और ये लो loan apps को download ही नखे रहे, क्योंकि अगर आप download करते हैं, तो आपकी परिशानी उसी दिन से शुरू हो जाएगी. क्योंकि data आपका चला जाता है, और अगर data चला गया, तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं, आपको बनाम कर सकते हैं. और दोस्तों अगर आप फर्स चुके हैं तो आप मेरी पिछली वीडियो देखिए इससे कैसे पज़ा जाए कैसे इससे डिल किया जाए और आप साइबर पोर्टल पर कंप्लेंट भी कर दिए इसके उपर भी मैंने पूरा टूटोरियल वीडियो बनाया है और दोस्तों इस तरह के लोन एप से आप लोन लेने से पहले रिव्यू जरह देख लिया करिए आप यूटूब पर वीडियो देख लिया करिए और कई रिव्यू देखा करिए एक नई देखा करिए फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाए